दुर्वासा ऋषि का जन्म कैसे हुआ? हमारे हिंदू धार्मिक ग्रंथों में दुर्वासा ऋषि का उल्लेख मिलता है। दुर्वासा ऋषि बहुत ही महान और ज्ञानी ऋषि थे। दुर्वासा ऋषि अपने क्रोध के कारण जाने जाते थे। दुर्वासा ऋषि का क्रोध भी भगवान शिव की तरह बहुत ही भयानक था। दुर्वासा ऋषि भगवान शिव के पुत्र कहलाते हैं। दुर्वासा ऋषि की उत्पत्ति भगवान शिव के क्रोध के कारण हुई थी। पौराणिक ग्रंथों में दुर्वासा ऋषि के जन्म की कथा का वर्णन है, जो इस प्रकार से है। एक समय जब माता पार्वती भगवान शिव के साथ एकांत में समय व्यतीत कर रही थी, तब अचानक से देवताओं ने उनके एकांतवास में दखल डाल दिया, जिसके बाद भगवान शिव का क्रोध अपने चरम पर पहुंच गया। भगवान शिव का क्रोध देखकर सभी देवता छुप गए। इतने में माता अनुसुईया भगवान शिव और माता पार्वती के दर्शनों के लिए पहुंची। माता अनुसुईया को आता देखकर माता पार्वती ने भगवान शिव को शांत कराने की कोशिश की। भगवान शिव शांत तो हो गए, लेकिन उनके क्रोध से जन्मी ऊर्जा कैलाश पर्वत में इधर उधर टकराकर कैलाश पर्वत का ही नुकसान करने लगी। सभी देवी देवता इकट्ठे होकर भगवान शिव के पास पहुंचे और उन्हें इस क्रोध ऊर्जा को नष्ट करने की प्रार्थना करने लगे। तब भगवान शिव ने बताया कि वह इस ऊर्जा को पुनः अपने अंदर नहीं समा सकते हैं, क्योंकि यह ऊर्जा उनके तीसरे नेत्र से निकली है और उनका तीसरा नेत्र अगर दोबारा खुला तो उससे सृष्टि को और भी नुकसान होगा। भगवान शंकर की बात सुनकर माता अनुसुईया ने भगवान शिव से आज्ञा मांगी कि वह अपने तपोबल से उनकी इस क्रोध ऊर्जा को अपने भीतर धारण कर सकती हैं। भगवान शिव ने भी माता अनुसुईया को आज्ञा दे दी, जिसके बाद माता अनुसुईया ने इस ऊर्जा को अपने गर्भ में धारण कर लिया। माता अनुसुईया ने क्रोध ऊर्जा को गर्भ में धारण किया था, इसी कारण से भगवान शिव के क्रोध से दुर्वासा ऋषि का जन्म हुआ और क्रोधाग्नि से प्रकट होने के कारण उनके स्वभाव में अत्यंत क्रोध समाहित हो गया था। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखें। धन्यवाद।